हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वासुकी ताल स्थित है। इसका आंसर है केदारनाथ। केदारनाथ के पश्चिम टिहरी गढ़वाल व रुद्रप्रयाग जिले में वासुकी ताल स्थित है। इस ताल का रंग लाल है। स्वामी विवेकानंद आश्रम स्थित है। इसका आंसर है श्यामला ताल के पास, जो कि चंपावत जिले में है। झिलमिल ताल भी चंपावत जिले में है। तड़ाग ताल अल्मोड़ा जिले में है और सिद्ध ताल चमोली जिले में है। धनुष तीर्थ कहलाता है। धनुष तीर्थ गणेश प्रयाग का प्राचीन नाम है। गणेश प्रयाग को पुरानी टिहरी भी कहा जाता था। त्रिहरी भी गणेश प्रयाग का प्राचीन नाम है। गढ़वाल राइफल्स का युद्ध से संबंधित जय घोष है। इसका आंसर है जय बद्री विशाल। भोटिया जनजाति का ग्रीष्मकालीन आवास कहलाता है। इसका आंसर है मेत। भोटिया जनजाति का शीतकालीन आवास गुंडा या मुंसा है। बद्रीनाथ धाम के मुख्य पुजारी रावल निम्न में से किस क्षेत्र से चुने जाते हैं? इसका आंसर है मालाबार, जो कि केरल राज्य में है। uttarakhand के हस्तशिल्प उद्योग में प्रयुक्त रिंगाल का वानस्पतिक नाम है। इसका आंसर है किमोनो बम्बूसा फलकाटा या किमोनो बमोसा फैलकाटा। वन अनुसंधान संस्थान देहरादून के मुख्य प्रवेश द्वार का नाम है। इसका आंसर है ब्रांडिस गेट। गढ़वाल का हातिम ताई कहा जाता है। इसका आंसर है कुंवर सिंह नेगी को। नैनीताल में सबसे बड़ा भूस्खलन हुआ था। इसका आंसर है 18 सितंबर 1880 में। इस भूस्खलन से नैना देवी का मंदिर भी नष्ट हो गया था। रावण की तपस्थली बैरासकुंड स्थित है। इसका आंसर है चमोली जनपद में। मुंड तथा सबर नाम से भी जानी जाने वाली कुमाऊं की प्राचीन जाति है। इसका आंसर है कोल। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना की गई। इसका आंसर है उन्नीस सौ बयासी में। उन्नीस सौ बयासी में फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना चमोली जनपद में की गई और नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान भी चमोली जनपद में है। उन्नीस सौ तिरासी में राजाजी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हरिद्वार, देहरादून व पौड़ी गढ़वाल में की जाती है। प्राचीन काल में अस्कोट राजधानी थी। इसका आंसर है कत्यूरी राजवंश की।
टिहरी रियासत के किस राजा को अपने नाम से शहर स्थापना की परंपरा शुरू करने का श्रेय जाता है? इसका आंसर है प्रताप शाह। प्रताप शाह ने 1877 में जलकूर नदी के किनारे प्रताप नगर की स्थापना की थी। केदारनाथ पुनर्निर्माण का कार्य नेहरू पर्वतारोहण संस्थान को आधिकारिक तौर पर कब सौंपा गया? इसका आंसर है 11 मार्च 2014 को। एकीकृत औद्योगिक नीति 2008 ईस्वी के अंतर्गत उत्तरकाशी जनपद को किस श्रेणी में रखा गया है? इसका आंसर है श्रेणी ए। अलकनंदा एवं धौली गंगा का संगम स्थल है। इसका आंसर है विष्णु प्रयाग में। रुद्र प्रयाग में अलकनंदा व मंदाकिनी का संगम होता है। कर्ण प्रयाग में अलकनंदा व पिंडर नदी का संगम होता है और नंद प्रयाग में अलकनंदा व नंदाकिनी नदी का संगम होता है और देव प्रयाग में अलकनंदा व भागीरथी का संगम होता है। निम्नलिखित में से उत्तराखंड के सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग का शीर्ष निकाय कौन सा है? इसका आंसर है इंडस्ट्रीज एसोसिएशन ऑफ उत्तराखंड। निम्नलिखित में से अनासक्ति आश्रम किस जिले में है? इसका आंसर है बागेश्वर जिले में। उत्तराखंड का सबसे बड़ा राष्ट्रीय पार्क है। इसका आंसर है गंगोत्री नेशनल पार्क। इसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में उत्तरकाशी में होती है और इसका क्षेत्रफल 2390 वर्ग किलोमीटर है। नंदा देवी नेशनल पार्क की स्थापना चमोली में उन्नीस सौ बयासी में होती है। राजाजी नेशनल पार्क की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में हरिद्वार, देहरादून व पौड़ी गढ़वाल में होती है। जिम कार्बेट नेशनल पार्क की स्थापना 1936 में नैनीताल व पौड़ी गढ़वाल में होती है। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के पश्चात नैनीताल को स्कूली शिक्षा के केंद्र के रूप में विकसित करने का श्रेय किसको जाता है? इसका आंसर है हेनरी रैमजे को। उत्तराखंड में वन आंदोलन से संबंधित तिलाड़ी कांड कब हुआ था? इसका आंसर है मई 1930। 30 मई 1930 को तिलाड़ी कांड हुआ था, जिसे रवाई कांड भी कहते हैं। 23 अप्रैल 1930 को पेशावर कांड हुआ था। गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया। इसका आंसर है 4 नवंबर 2008 को गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया। उत्तराखंड वन विकास निगम का गठन हुआ था। इसका आंसर है 1 अप्रैल 2001 में उत्तराखंड वन विकास निगम का गठन हुआ। उत्तराखंड में एक नाली भूमि में कितनी मुट्ठी होती है? इसका आंसर है 16 मुट्ठी और ढाई नाली में एक बीघा जमीन होती है।
राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन हुआ था। इसका आंसर है 2005 ईस्वी में। कैलाश मानसरोवर यात्रा का संचालन करता है। इसका आंसर है कुमाऊं मंडल विकास निगम। केदारखंड में गोपेश्वर का नाम वर्णित है। इसका आंसर है गोस्थल। उत्तराखंड में सेंटर फॉर एरोमेटिक प्लांट्स स्थित है। इसका आंसर है सेलाकुई देहरादून में। उत्तराखंड के उच्च हिमालयी चारागाह को जाना जाता है। इसका आंसर है बुग्याल के नाम से। निम्नलिखित में से लाल कुर्ती बाजार स्थित है। इसका आंसर है रानीखेत में। उत्तराखंड का पंचायती राज अधिनियम बना। इसका आंसर है 4 अप्रैल 2016 में। उत्तरांचल या उत्तराखंड राज्य गठन के बाद अंतरिम विधान सभा के कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी? इसका आंसर है 30। वर्तमान में विधानसभा के सदस्यों की संख्या 70 है। किस भारतीय को सर्वप्रथम रॉयल जियोग्राफिकल सोसाइटी स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ? इसका आंसर है पंडित नैन सिंह रावत को। तो दोस्तों, यदि हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।